नमस्कार, मैं मृगेंद्र मिश्र आज फिर आपके सामने कुछ इन्वेस्टमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। एक प्रश्न जो बार बार मेरे सामने हमें आता है कि शेयर्स में कैसे इन्वेस्ट करें और शेयर्स में डायरेक्ट इन्वेस्ट करें कि ना करें। ऑफ कोर्स शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करने की बहुत सारी वजह हो सकती है, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, बहुत सारे रिस्क हो सकते हैं। ये सारी बातें तो हम लोगों ने पहले भी की हैं, मगर आज मैं थोड़ा चाहता हूँ कि आप लोग के सामने शेयर मार्केट से रिलेटेड थोड़ा डिस्क्रिप्शन और अधिक दूं कि कितने तरीके से आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। पिछले तकरीबन सवा वर्षों से जब से कोरोना काल आया है, ऑल ऑफ सडन एक देखा जा रहा है कि शेयर के प्रति लोगों की रुझान, शेयर में इन्वेस्टमेंट करने का रुझान अपने देश में बढ़ता जा रहा है। इसके पीछे दो वजह हैं। एक सबसे पहली वजह जो मानी जा रही है कि पिछले एक डेढ़ वर्षों में शेयर मार्केट ने मार्केट फॉल के बाद जो ऊपर आया है तो रिटर्न ज़बरदस्त दिया है, और जब जब इस तरह के रिटर्न्स आए हैं तो लोगों के इंटरेस्ट भी काफ़ी बढ़े हैं। एंड सेकेंड रीज़न ये है कि निश्चित रूप से चूंकि वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, लोग घरों में बैठे हैं, लोगों घरों में से काम कर रहे हैं, उनके खर्चे कम हुए हैं, तो उनके पास निश्चित रूप से पैसे भी बचते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, और दिन भर थोड़ा बहुत समय भी आप शेयर मार्केट की तरफ देते हैं और वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। इसलिए पिछले एक वर्षों में तकरीबन सवा वर्षों में तकरीबन एक करोड़ के आसपास नए डीमैट अकाउंट अपने देश में खुले हैं, जो अपने आप में निश्चित रूप से अभूतपूर्व है। अब मैं बात करता हूं कि शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के दो तरीकों की कंपनी में हम लोग बांटते हैं। सबसे पहला वैसा कंपनी जो अनलिस्टेड है, यानी आज भी किसी भी एक्सचेंज में लिस्टिंग जिसकी नहीं हुई है, और दूसरा वैसे कंपनी जो ऑलरेडी लिस्टेड है। लिस्टेड का मतलब है कि जो एनएसई या बीएसई, जो दो मेजर एक्सचेंज है अपने देश में, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसमें ऑलरेडी लिस्टेड है। तो वैसे कंपनीज एक तरीके का मैं मानता हूं, और दूसरा अनलिस्टेड जिसकी भी लिस्टिंग हुई ही नहीं है, फ्यूचर में हो सकती है उनकी लिस्टिंग हो या नहीं भी हो। जब पहले मैं हम लोग अनलिस्टेड कंपनीज के बारे में देख लेते हैं कि उसमें कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसमें इन्वेस्ट करने के भी कई तरीके हैं। जब भी कोई अनलिस्टेड कंपनी है तो बहुत सारा आप लोग सुनते होंगे स्टार्टअप्स, तो नई कंपनियां नॉर्मली अनलिस्टेड स्पेस में ही होती है, क्योंकि उनको लिस्टिंग अगर करने जाएंगे तो कोई भी उनके शेयर्स को खरीदेगा नहीं, क्योंकि उनकी बिजनेस की वायबिलिटी है या नहीं है ये कोई जानता नहीं है। तो मोस्टली इसको खरीदने के लिए आपको अलग-अलग तरीके से खरीदने होते हैं। Pre ipo स्पेस होता है, Pre ipo के भी कुछ डीलर्स होते हैं जिनके माध्यम से आप अनलिस्टेड कंपनीज के शेयर्स खरीद सकते हैं। बहुत सारे कंपनी में एक दो कंपनी का नाम लूँ जिसका नाम आप जानते हैं, मगर आप चाहेंगे उसे खरीदना डायरेक्ट तो मुश्किल है, मगर किसी ऐसे डीलर के माध्यम से आप जाएंगे तो आप खरीद सकते हैं। जैसे चेन्नई सुपर किंग एक स्पोर्ट्स कंपनी है जो ऑलरेडी अनलिस्टेड स्पेस में है, शेयर मार्केट में लिस्टेड नहीं है, मगर कोई चाहे उसे खरीदना तो वो मिल सकता है।
एंजल इन्वेस्टर के रूप में आप किसी भी नई कंपनी में पैसा डाल सकते हैं जब जब उस कंपनी को पैसे की ज़रूरत है। तो एंजल इन्वेस्टर्स के लिए भी कई सारे प्लेटफॉर्म आज के डेट में अवेलेबल हैं, जिस प्लेटफॉर्म के माध्यम से एंजल इन्वेस्टर के रूप में आप जा सकते हैं। यानी छोटा-छोटा पैसा भी आप चाहें तो किसी नए स्टार्टअप में डाल सकते हैं। वेंचर कैपिटल के रूप में वेंचर कैपिटल्स के भी प्लेटफॉर्म्स हैं और आप चाहें तो छोटा या बड़ा दोनों ही पैसा वेंचर कैपिटल के रूप में डाल सकते हैं अनलिस्टेड स्पेस में। पीई फंड के जरिए, पीई फंड के जरिए जब भी आप जाते हैं तो आपको बड़े पैसे ही डालने होते हैं, क्योंकि उनके स्पेसिफिकेशन है कि मिनिमम एक करोड़ इसके ऊपर के पैसे ही आप डाल सकते हैं। तो ये सारे के सारे तरीके जो मैंने बताया कि वैसे कंपनीज में जो ऑलरेडी अनलिस्टेड स्पेस में है। अब आते हैं हम लोग देखते हैं कि लिस्टेड स्पेस में आप कैसे कैसे शेयर मार्केट में पैसा डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आईपीओ के जरिए, यानी कि सबसे पहली बार जब वो एक्सचेंज में कोई भी कंपनी लिस्टिंग होने के लिए जाती है तो अपने बुक वैल्यू के हिसाब से वो एक प्राइस निर्धारित करती है और उस प्राइस पे वो आपसे कहती है कि आप चाहो तो खरीद सकते हो और आईपीओ के जरिए आप उस कंपनी में निवेश कर सकते हैं। दूसरा, उन्हीं कंपनियों में जो ऑलरेडी लिस्टेड हो चुकी है मगर उस प्रमोटर को और पैसे चाहिए तो वो फॉलोअप पब्लिक ऑफर भी लेके आ सकती है और उसमें भी चाहे तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऑफकोर्स उसमें आप अप्लाई करेंगे, जो भी अलॉटमेंट आपको होता है आईपीओ और एफपीओ में, उसके हिसाब से आपको शेयर्स मिलते हैं। जरूरी नहीं है कि जितना आप अप्लाई करेंगे उतना आपको मिल ही जाए। जो तीसरा मोस्ट पॉपुलर तरीका वो डायरेक्ट एक्सचेंज के माध्यम से खरीदना, यानी कि आपके पास जो डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट है, उस ट्रेडिंग अकाउंट के जरिए आप डायरेक्ट एक्सचेंज से यानी एनएसई बीएसई से शेयर्स उस वक्त जो प्राइस होगी मार्केट की उसके हिसाब से आप खरीद या बेच सकते हैं। यानी शेयर में ट्रेडिंग आप डायरेक्ट एक्सचेंज के माध्यम से सबसे अधिक होती है और वो किसी वक्त भी पॉसिबल है। नॉर्मली फाइव वर्किंग डेज ओपन होती है, सुबह में नौ बजे से लेके शाम को तकरीबन साढ़े तीन बजे तक, जिसके माध्यम से आप परचेस करते हैं। इसके अलावा जो सर्टेन प्लेटफॉर्म जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है उसमें से एक प्लेटफॉर्म है म्यूचुअल फंड का। म्यूचुअल फंड जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, बताया आप लोगों को कि म्यूचुअल फंड एक प्लेटफॉर्म है, वो प्लेटफॉर्म भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती है, यानी कि यहाँ भी आप पैसा डाल के आप चाहें तो इनडायरेक्टली शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। जब आप डायरेक्ट शेयर एक्सचेंज के माध्यम से खुद किसी कंपनी का शेयर खरीदते हैं तो किसी एक कंपनी का शेयर खरीदते हैं, आईपीओ या एफपीओ के माध्यम से भी किसी एक कंपनी का शेयर खरीदते हैं। मगर जब भी आप म्यूचुअल फंड के माध्यम से जाते हैं तो बास्केट, एक बास्केट खरीदते हैं, उस बास्केट में तरह-तरह के शेयर्स हो सकते हैं, उस बास्केट को खरीदते हैं, मगर इनडायरेक्टली आप शेयर ही खरीदते हैं। अगर म्यूचुअल फंड के माध्यम से आप इक्विटी फंड में, खास के शेयर रिलेटेड फंड में जाते हैं तो आप खरीद सकते हैं। वैसे एक और तरीका है पीएमएस, यानी कि पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज। इसमें इसमें जैसे म्यूचुअल फंड के माध्यम से क्या है कि आपको मिनिमम 500, 1000, 5000 के माध्यम से स्टार्ट कर सकते हैं, मगर पीएमएस में पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज आप लेना चाहते हैं तो उसमें भी बास्केट ही आप खरीदते हैं, मगर वहां मिनिमम रिक्वायरमेंट आपकी 50 लाख रुपये होती है।
वैसे A I F alternate investment fund, alternate investment fund में listed as well as unlisted दोनों स्पेस में वो काम करता है, मगर इसमें भी रिक्वायरमेंट मिनिमम एक करोड़ की होती है कि एक करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट आप करेंगे तभी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यानी इतने सारे एवेन्यूज हैं और आपको सोचने हैं कि आपको किस एवेन्यू में जाना है, कौन सा एवेन्यू आपके लिए सुटेबल है, ये आपको डिसाइड करना है। क्योंकि अगर देखेंगे तो हर किसी का रिस्क और रिवार्ड देने की क्षमता अलग-अलग है। जैसा कि मैंने कहा कि डायरेक्ट एक्सचेंज के माध्यम से आप चाहें तो एक शेयर भी खरीद सकते हैं, म्यूचुअल फंड के माध्यम से भी आप खरीद सकते हैं, आईपीओ एफपीओ के माध्यम से निश्चित नहीं है कि आपको कितने शेयर्स मिलेंगे, मगर आप अप्लाई कर सकते हैं निश्चित रूप से। जो भी आपका कोटा, अगर कोटे में आते हैं आप, तो जो भी निर्धारित होगा उस रेशियो में आपको मिल जाएंगे। तो ये सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। मगर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले जो कुछ जानकारी जो मैंने पहले भी वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि आपके पास सफिशिएंट टाइम होना चाहिए ताकि चीज़ों को आप समझ सकें, या नहीं तो आप किसी न किसी सर्विसेज, म्यूचुअल फंड हो, पीएमएस हो, एआईएफ हो, ऐसे किसी एक्सपर्ट सर्विसेज का सहारा लेके आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास डायरेक्ट खुद नॉलेज है, आप खुद चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, तो निश्चित रूप से आप डायरेक्ट एक्सचेंज के माध्यम से जा सकते हैं। अदरवाइज आपको किसी न किसी का सहारा लेना पड़ता है। वैसे सिमिलरली अनलिस्टेड स्पेस में अगर आपकी रिस्क लेने की क्षमता बहुत अधिक है तभी ही अनलिस्टेड शेयर्स की तरफ आप सोच सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारी स्पेस में ऐसी कंपनी है जो हो सकता है कि फ्यूचर में वायबल भी ना हो। वैसे तो यहाँ भी वो रिस्क होता है, मगर यहाँ ये रिस्क कहीं अधिक होता है। तो जब भी आप लिस्टेड या अनलिस्टेड कंपनीज के शेयर्स खरीदें तो ये समझ लें कि आप बहुत अधिक रिस्क ले रहे हैं, और रिस्क के साथ साथ निश्चित रूप से अगर आप, आपकी पहचान सही हुई, आपका डायरेक्शन सही हुआ, आपके कॉल सही हुए, तो आपको रिटर्न्स भी अच्छा मिलने की क्षमता होती है। तो मैं आज इसी बारे में बात करूंगा। आने वाले दिनों में अलग-अलग इन सब चीज़ों के बारे में और डिटेल से डिस्क्रिप्शन आप लोगों के साथ दूंगा, मगर मोटा-मोटी समझ जाइए कि जब भी शेयर्स में आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपके पास इतने सारे ऑप्शंस हैं। सिर्फ एक ही ऑप्शन नहीं है कि जाएं और एक्सचेंज में बैठ के, B S E N S E में बैठ के शेयर खरीदें, वही एकमात्र ऑप्शन नहीं है। बहुत सारे ऑप्शन है जिसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं और अच्छे तरीके से उठा सकते हैं। अब डिपेंड करता है आपके चॉइस के ऊपर कि आप किस रूप में शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उससे भी पहले आप करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, राइट। तो आज मैं इतना ही इंफॉर्मेशन देख के इसको कंप्लीट करता हूं। Thank you very much. हमारे चैनल को आप लोग लाइक कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी हम लोग इस पे और इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करता रहूँगा और भी जानकारियाँ हम आप के साथ शेयर करूँगा। Thank you very much. नमस्कार।